में बेस होता है इसके अंदर जो वो टिंटर से रहते हैं वो अलग-अलग कलर के वो डालने पड़ते हैं अब यहां पर बताया है यहां पर दिखा दिखा दिए वीडिये में कवर कर दो गा किस तरीके से कलर कोर नेकलते। उसके बाद किस तरीके से सा कलर मशीन दया दाते हैं उसके बाद कहले कोसी मिलानी कि पड़ते। हम दिखार अ कहले स new बहुत सारी मट्टी वगरे बीटीवी होती है इसको पहले हमें रिमू करना होता है इसके लिए हमें पॉलिश लगाएंगे उसके बाद इसको घिसके निकलेंगे उसके बाद इसके अंदर का जो में कलर होता है वो निकल आता है पहले स्टेप में हमें इसको घिसेंगे उसके बाद इसका color code निकालेंगे किस तरह किसे होता है आगे देखिए तो यहाँ पर देख सकते हो किस तरह किस रही है यहाँ पर जो scratches वगेरे जो पानी के जो marks वगेरे ना जो मट्टी के marks है वो निकल जाते है यानि कि आगे जाके color matching करने के लिए problem नहीं आता है ओके तो आप हम इसके उपर मशिन लगाएंगे जिससे कि इसका color code निकल के आता है तो देखिए गाड़ी को दिन बदिन यूज करने के बाद वह पीली पड़ जाती है किस किस condition में fight हो जाती है यानि कि color change होता है तो अगर आप color code की इसाब से जाओगे तो वह गाड़ी का color code रहता है वो नहीं गाड़ी की इसाब से रहता है यानि कि आगर जब आप company से गाड़ी लाई थे ना उस तरीके से color code और color की matching रहती है अगर उस तरीके से हम बनाएंगे तो आगे जागी काड़ी को मैच नहीं करेंगा क्योंकि गाड़े अगर धूप में लगाएंगे तो गाड़ी पीली पड़ जाती है कई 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 कंडिशन में वाइट हो जाती है तो उसको color को color match करने के लिए हमें पुराना ही जो यूज किया है ना गाड़ी उसी पार्ट को हमें मैच करना होता है इसलिए हम क्या करेंगे आप मशिन लगाने लगा के जो पुराने वाली गाड़ी पुरानी हो चुका है ना पार्ट उसक गाड़ी यूज करने के बाद किस तरीके से color है ना वह उसका color कोड़ कर देंगी आगे- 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 देखिए किस तरीके से हम इसका color बनाते हैं तो यहाँ पे अदेखिए कुछ इस तरीके से process चल रही है टोटली मशिन लगाते हैं यहाँ पर टोटली टेकनिकली आच्छी तरीके से आपको सभी चीज़े मिल जाएगी तो तीन बान लगाना होता है इसके उपर पर उसके बाद कलर तायर हो जाता है कलर का कलर को निकल जाता है यहाँ पर आप देखिए बहुत सारे शॉप के उपर यह फैसिलिट आवेलेबल नहीं होती है वह मैन्यूली करते हैं सब चीज़े यानि के हाथ से मिलाना और आख से देखना इस तरीके से कलर मैच करते हैं लेकिन इस शॉप के उपर यह मशिन है इससे मैच करते हैं टोटली और इससे ही बनाते हैं अब यह यह जो मशिन है इस कॉम्पेटर से कनेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसका कलर कोड आ जाएंगा इन शॉट आपको प्रोसेस में बताता हो किस तरीके से होते हैं यहां से हम कलर कोड निकलेंगे इस मशिन के मदद से उसके बाद यहां पर आता यहां से क्या करेंगे एक एक कलर उठाएंगे उस मशिन के हिसाब से उस मशिन में जितना मात्र में बताया है उस हिसाब से यहां पर इस मशिन के उपर डालके वेट करेंगे और वहां से फाइनल कलर निकल के आता है फाइनल कलर मैचिंग भी करना पड़ता है यह सारी चीज उसका formulation होता है यहाँ से इस parts के उपर से अगर color code निका लेंगे यहाँ पर दिखाई देता है दिखा दो किदर है यहाँ पर देखिये यहाँ पर बताता है आपको दिखाता हूँ अच्छी तरीके से मैं तो यहां पर आप देखिए यहां पर मारुदिक का यह जो कलर कोड है निकल के आया है इसके उपर आप ओके तो आगे की प्रोसेश किजिए ओके यहां पर आप देखिए आप इसमें कितनी कॉंटिटी बनाने वो डालने का है अगर 100 ml बना दो हो दो पीस से मारने के 100 बेस मणा दो और 100 बना दो के तो इस कलर में आप देखोंगे न कि यही जो कलर है ओड ये दो प्रे आता हम चैसे प्लेकरतर कशमक रहा हुए वक तो इससलिए 2 कोड में कलर आता है coating आलग से होता है उसकी process हम आगे देखेंगे यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर बताया है कि कौन से डब्बे में T100 डब्बे में से इतनी content डालनी 8.2 ऐसे कुछ इस तरीके से सारी के सारी चीज़े यहाँ पर दिखाता है तो उसी तरीके से आप वहाँ पर जाके इस डब्बे में से निकल के हमें weight करना होता है यहाँ पर आप देखिए आप यह 100 ml का डिब्बा लिया है यहाँ पर weight calculate करना होता है यहाँ पर उन्हें फोटो निकला है कि उस computer के उपर कितनी मातरा में कौन सा कौन सा क्या क्या डालना है में बेस होता है इसके अंदर जो वो tinters रहते हैं वो अलग-अलग color के वो डालने पड़ते हैं अब यहाँ पर बताया है यहाँ पर दिखा दें 37.7 उदर भी वही डाला है 37.7 यहनि कि में color 37.7 डाला है उसके बाद यह कुछ दूसरा color मिला रहे fight वाला color उसकी भी quantity यहाँ पर बतायी होती है कि कितना डालना है किसमें ओके तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर 75 हाँ तो वो quantity बतायी है वो डाल रहे है उदर दिखे कुछ इस तरीके से बहुत सारे लोगों को यही पता नहीं होता है कि गाड़ी का color किस तरीके से बनाते है तो आपको एक एक चीज में बता रहो वो दीके यहाँ पर यहाँ पर बतायी 82.2 और यहाँ पर भी उतना ही लिया 82.2 ओके तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहिली quantity तो डाली है दूसरा कौन सा color था ब्लैक कलर डालना था कितनी quantity थी उसकी एक ग्राम यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर थोड़ा साब को ब्लैक दिखाई देगा और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ उसके बाद इसको mix करना है और उस sample के साथ match करना है आप देखिए यह जो है base color है उसके बाद यह पर लाता है यह आपने पहले वीडियो में देखा था कि परल किस तरह के से चमकते हैं तो पहले white base मारना पड़ता है और उसके बाद उसके उपर परल मारने पड़ते हैं परल आलक से बनने पड़ते हैं इसका एक हाथ मारना पड़ता है स्प्रे करना पड़ता है उसके बाद इसका एक हाथ स्प्रे करना होता है और उसके बाद clear coat मारना पड़ता है एक एक डिटिल में आपको वीडियो बताऊंगा हर एक चीज की नॉलेज दूंगा खाले आपको इस उडियो को लाइक करना है और आपने दोस्तों के साथ चीर करना है तो अब हम यह बेस कलर किया है ना इसको हिला के आप इसको मैच करके देखेंगे पूराने वाले सैंपल के इनका यह शौप है ओके यह पंडरपूर में इनका शौप है न सर अबंडरपूर में सरगम चोक में अगर आप भी चाहते हो किसी गाड़ी का कलर बनाना तो यहां के इस शौप के उपर आपके विजिट कर सकते हो सो यहां फे इसका टॉप कोट है 320 की परल कोट बनाया जा रहा है इसकी कॉंटिटी की सहब से वहां पर वेट किया जाता है और एक हो स्कुडर को उसके बाद कलर फाइनल होता है तो इसको तयार करेंगे उसके बाद मैचिंग किस तरह के से करते हैं वह आगे जाके देखेंगे आप देखिए यह जो मेन कलर है बेस कलर है ना इसको इस सैंपल के उपर मैच करके देखेंगे यहाप आप देख सकते हैं किस तरह के से मैचिंग हो रही है इसको मैच करेंगे यह मैच हो गया अगर इसमें थोड़ा सा ब्लैक रहेगा तो ब्लैक डालेंगे येलो रहेगा तो येलो डालेंगे कुछ इस तरीके से इसका कलर बनाते हैं